Jai Hind. I hope you all are good. So let's start and understand why, how and what is the reason behind this to learn English. I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, खुशहाल होंगे। Let's understand together. Dear all, मुझे ऐसा लगता है पर्सनली, क्योंकि मैंने यह फील किया है जब भी मैं सोसाइटी में किसी से मिलता हूँ या किसी से बातचीत करता हूँ, अपने दोस्तों से मिलता हूँ, तो वहाँ पे मैंने ये फील किया है कि लोगों को ऐसा लगता है कि हाँ, English की इंपॉर्टेंस है हमारी लाइफ में, स्पेशली हमारे जैसे इतने वर्ल्ड वाइड कंट्री में, जितना बड़ा देश है, इतने सारी विविधताएं हैं, लोग रहते हैं और अलग-अलग भाषाएं भी बोलते हैं। स्टिल हमारी, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एट्थ शेड्यूल में 22 लैंग्वेजेस को ही मान्यता मिली है, बट स्टिल उसके अलावा बहुत सारी भाषाएं बोली जाती हैं, मगर प्रेफरेंस English को दिया जाता है, इंडिया में ही नहीं पूरे वर्ल्ड में। तो हम ये नहीं कह सकते कि English सिर्फ और सिर्फ अंग्रेज़ों की भाषा है, English वर्ल्ड वाइड लैंग्वेज है जो सभी लोग बोलते हैं। अब अगर हम बात करें कि हमारे देश में English कहाँ से आ गई, क्योंकि देखा जाए तो हमारी मातृभाषा हिंदी है। अगर हमारे देश के नेता कोई इलेक्शन कैंपेन करते हैं तो वो हिंदी में ही बोलते हैं या फिर English में बोलते हैं। बहुत ही रेयरली होगा, हाँ हमारे प्राइम मिनिस्टर की बात अलग ही है, वो तो भोजपुरी में भी बोलते हैं, गुजराती में भी बोलते हैं और अलग अलग लैंग्वेजेस को उसके अकॉर्डिंग यूज़ करते हैं। और आप अपने प्रोफेशन को कितना अच्छा दिखा पाते हैं, that is the good thing. So let's talk about the English only and come on the topic only that, uh, if I talk about why, why should we learn English. लोग पूछते हैं क्यों सीखना चाहिए, तो कहते हैं हाँ हिंदी ठीक है, हम हिंदी में खुश हैं, मेरा हिंदी में सिलेक्शन हो जाएगा, हम हिंदी से ये कर सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं। यहाँ तक कि, अ, जो इंडिया का टफेस्ट एग्ज़ाम यूपीएससी है उसको क्रैक करने के लिए भी लोगों को द हिंदू पढ़ना पड़ता है जो कि English में आता है। हाँ, अभी पिछले कुछ समय से हिंदी में भी उसका संस्करण आने लगा है, that is fantastic. Now let's talk about in our life how and why it is important. Actually when we go to our school, जब हम स्कूल जाते हैं, स्कूलों में क्या होता है कि आपके पेरेंट्स को ये बताया जाता है कि हम English मीडियम में पढ़ा रहे हैं, बट English मीडियम में पढ़ाते हैं, आपका कोर्स English में होता है, सारी चीज़ें English में होती हैं, बट टीचर हिंदी में बोलते हैं। Then how can you learn English? तो इसलिए आपको English समझ में आती है और English लिखना आता है, बट आप जब English बोलते हैं तो आपको हेजिटेशन होता है और कुछ लोगों को तो समझ में भी नहीं आती है। अब अगर हम ग्रामर पे जंप कर जाएं तो, तो और भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। 1600, अ, ईस्वी में जब यहाँ पर ब्रिटिशर्स आए, उन्होंने English को थोपना शुरू किया धीरे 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 धीरे, और उसी का नतीजा है कि आज हमारे कोर्ट्स और जितने भी ऑफिशियल वर्क हैं वहाँ पे English को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। अब अगर हम बात करें जैसे इंडिया, इंडिया में डाइवर्सिटी है, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, इसलिए आप जब साउथ इंडिया में जाएंगे तो वहाँ पे वहाँ की रीजनल लैंग्वेजेस को स्टेट लेवल पे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। और अगर हम बात करें नॉर्थ इंडिया में तो वहाँ पे हिंदी और अदर लैंग्वेजेस को ज़्यादा वैल्यू दी जाती है। Now if I talk about the common language which is beneficial for everybody, that is English. So it means you need to understand that English is important. हमारी बुक्स भी English में होती हैं। आप किसी अच्छे प्रतिष्ठित स्कूल का, अ, एग्जाम्पल लें और उसे देखें तो वहाँ पे आप पाएंगे कि वो लोग सिर्फ हिंदी की बुक को हिंदी में रखते हैं, बाकी सारी बुक्स English में ही होती हैं। अब, अब यहाँ पर एक ये भी वैल्यू है कि भाई वैल्यू तो हो गई, हमें समझ में भी आ गया, बट हम सीखेंगे कैसे और रीज़न क्या है कि क्यों हमें English सीखनी चाहिए, उसके पीछे रीज़न क्या है और कैसे हम सीख सकते हैं। अब मान लीजिए आप एकदम एक्सट्रीम लेवल के दलिद्र हैं, आपको कुछ नहीं आता, बिल्कुल भी आता ही नहीं है, then what can you do in this case? You can start learning. At least आपको ए बी सी डी तो आता ही होगा और ए फॉर एप्पल होता है ये आपको डेफिनेटली पता होगा। English बोलना शुरू कीजिए, पहले दिन से ही बोलना शुरू कीजिए। आप गलत बोलेंगे कोई हंसेगा, हंसने दीजिए। किसी के हंसने से आपका मोरल डाउन नहीं होना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं, it means you are giving chance to others that okay you can disturb me, so don't give chance to others to disturb you. Now how, how can you learn English? Dear all, there are many things with the help of that you can learn. There are a few things which are important in learning English at the beginning level, like things which are important to learn English, sentence, tense and parts of speech. There are different type of sentences. For example, like positive sentences, और हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं जिस सेंटेंस का, that is interrogative sentence. आप किसी से भी कुछ भी बोलते हैं, अ, तुम कहाँ जा रहे हो, where are you going, how are you, कैसे हो तुम। And there are different type of examples, like simple भाषा में आप जब उसका आंसर देते हैं तो वो पॉजिटिव सेंटेंस हो गया, उसे हम अफर्मेटिव बोलते हैं। उसी में एक और पार्ट होता है जिसे हम नेगेटिव बोलते हैं, ऑप्टेटिव होता है। तो there are various type of sentences. We'll talk about these things later. Let's focus on the second one, that is tense. There are three parts of tense और उन सभी के फोर फोर पार्ट्स होते हैं, टोटल हो जाते हैं ट्वेल्व। अब हमें यहाँ पर यह समझने की ज़रूरत है कि शुरुआत से अगर हम इन चीज़ों पे फोकस कर लें तो हमारा टेंस तो वीक होना नहीं चाहिए, क्योंकि हम अगर देखा जाए तो क्लास फर्स्ट से ही टेंस के बारे में थोड़ा-थोड़ा समझने लगते हैं। Just you can understand and realize these things. Now there are different type of tense like present, past and future, and there are four parts of each tense: indefinite, continuous, perfect and perfect continuous. Present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous, past indefinite, past continuous, past perfect and past perfect continuous, future indefinite, future continuous, future perfect, future perfect continuous. These are the tenses. अब इसकी आइडेंटिटी क्या होती है अलग-अलग, अभी समझ लीजिए कि एक बंद किताब है, इसको हम लोग खोल करके बाद में किसी अगले वीडियो में पढ़ेंगे ताकि आपको चीज़ें ज़्यादा समझ में आए।
Now let's talk about the last one, that is noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction, interjection. And there are these things. अब आप किसी से अचानक से पूछ लीजिए, do you know about parts of speech? मुझे तो हैरानी होती है क्योंकि जब मैं क्लास लेता हूँ तो मैंने बच्चों से पूछा, do you know about parts of speech, please write down just the name of parts of speech. तो बच्चे झिझकते हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि ये कौन सी नई चीज़, चीज़ पूछ ली, कुछ रॉकेट साइंस है। तो तब मुझे बहुत दुख होता है क्योंकि इंडिया में अब इतना ज़्यादा ऑनलाइन डिजिटल क्रांति आ चुकी है कि आप कुछ भी, कुछ भी आप तुरंत अपने मोबाइल फ़ोन में देख करके पढ़ सकते हैं। तो इसका फ़ायदा आप सभी को उठाना चाहिए और चीज़ों को करना चाहिए। That is my humble request to all of you. अब मैंने तीन चीज़ें आपको बताई, पहला सेंटेंस, दूसरा tense and third one is parts of speech. These three things if you are brushing daily on daily basis, give yourself at least 1 month or 2 month on these things only, definitely you will improve. And these things are really really important to speak English. मैं भी फर्स्ट डे से ही English बोलना शुरू नहीं कर दिया था because, uh, everybody feel problem, but, uh, when I started speaking English, I was thinking, uh, yes, it would be a magic, but finally with, uh, with the help of, uh, God, <laughs> I would say, and, uh, my efforts, I am able to speak English, and, uh, currently many students learn from me, and that is a good thing from my side. Dear all, if you want to speak English, it is really, really great opportunity for all of you. On my YouTube channel, I will provide you the content. With the help of that, you will understand many things in very easy manner, and that is my initiative from, uh, for you in this era of technology. Now, if I talk about some other things, for example, English बोलने का मतलब ये नहीं होता है sorry, just shut up, bye bye, good night, excuse me. So these things are not a part of English. ये तो बहुत ही small, small words है जो हम बहुत ही आसानी से सीख सकते हैं। और हमने क्लास में भी देखा, आप लोगों ने भी क्लास में देखा होगा कि कुछ भी हुआ ज़रा सी बात में just shut up, you shut up. So these things are very common that generally people are using. So I hope you people are able to understand, understand the value of English. How? I want to give you one more example, that is the, uh, country example. Like in China, if you go, you will see Uyghur Muslims are speaking Uyghur language and Chinese people are speaking only Chinese language. Where are we lacking?
In, in fact, if we talk about earlier, China was on number one in terms of population. It means facilities are also required. Railways, food items, materials and everything is required. Diversity is there, also there. Just geogra- because of geographical reason, things are quite same, but other things, other challenges are same as India. Now India is on number one in terms of population. Where are we lacking? So it means we need to put efforts from our side to learn the language, because आप English में कुछ भी पढ़ेंगे, सारे कंटेंट, बहुत ज़्यादा कंटेंट आपको English में मिलेंगे, और अगर आपको उसकी समझ और अंडरस्टैंडिंग आ गई, then you will not face problem. So what else do you want to learn in next video? You can comment and share with me. Thank you so much. Jai Hind.